आज मैं आपके साथ ande की दो एकदम नई रेसिपी शेयर करूँगी। ये breakfast, लंच या फिर डिनर के लिए परफेक्ट होंगी। ये बनाने में आसान और यकीन मानिए खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। तो चलिए फिर देख लेते हैं कि मैंने इनको कैसे बनाया है। वीडियो को फुल देखिएगा, इसके बिल्कुल भी मत करिएगा। अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना नहीं भूलें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।
ये मैंने सात ande तोड़ लिए हैं। अब इनमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। इनमें थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे। इनमें टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे। अब इनमें थोड़ी थोड़ी सी बारीक कटी हुई प्याज, टमाटर, हरी मिर्च और शिमला मिर्च डालेंगे। आप इसमें मसालों की और वेजिटेबल्स की क्वांटिटी अपने टेस्ट के और पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। आपको जो भी पसंद है अपने हिसाब से डाल लें। अब कोई भी एक इतना बड़ा बर्तन लेंगे जिसमें कि प्लेट आसानी से आ जाए। ये मैंने फ्राई पैन लिया है, इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसमें देखिए इस तरीके से कोई भी एक स्टैंड रखेंगे। अगर आपके पास स्टैंड नहीं हो तो आप कोई भी एक कटोरी रख दें। गैस को ऑन कर देंगे। अब इसमें प्लेट को रख देंगे, फ्राई पैन को ढक देंगे। अभी दो मिनट तो इसको हाई फ्लेम पे पकाएँगे, उसके बाद फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पे इसको करीब छः से सात मिनट पकाएँगे। अब मैं इनकी सब्जी बनाऊँगी। सब्जी के लिए मसाला रेडी करेंगे। इसके लिए ये मैंने एक प्याज ली है, करीब बारह से पंद्रह कली लहसुन के लिए है और दो छोटे छोटे टुकड़े अदरक के लिए हैं। अदरक और प्याज को तो रफली काट लेंगे। अब इनको जार में डाल देंगे और इनका पेस्ट बना लेंगे। ande को भी टोटल पकते हुए करीब सात से आठ मिनट हो गए हैं। अब फ्राई पैन को इधर से हटा लेंगे। अब सब्जी बनाने के लिए कढ़ाई ली है, इसमें डेढ़ बड़ा चम्मच ऑयल डालेंगे। ये मैंने सरसों का ऑयल लिया है, अगर आप चाहो तो दूसरा ऑयल भी ले सकते हो। ऑयल को अच्छे से गर्म करेंगे। ये थोड़ी सी प्याज, टमाटर, हरी मिर्च बच गई हैं, इनमें से प्याज़ों को डाल देंगे। इसमें थोड़े से साबुत गरम मसाले डालेंगे। ये मैंने एक टुकड़ा दालचीनी का लिया है, दो से तीन लौंग ली हैं और करीब आठ से दस काली मिर्च ली हैं। प्याज़ों को देखिए इस तरीके से हल्का सा भून लेंगे। अब इसमें पेस्ट को डाल देंगे। जार को खंगाल के इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। ये थोड़े से टमाटर, शिमला मिर्च बच गई हैं, इनको भी इसी में डाल देंगे। इसमें एक बारीक कटा हुआ टमाटर और डालेंगे। इसमें एक चम्मच पिसी हुई लाल मिर्च डालेंगे। ये एक चम्मच पिसा हुआ धनिया है, आधा चम्मच पिसी हुई हल्दी है, आधा चम्मच नमक है। आप इसमें मिर्ची और नमक की क्वांटिटी अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। अब जार में तीन से चार चम्मच दही डालेंगे। इसको भी मिक्सी से हल्का सा चला लेंगे। अब दही को भी कढ़ाई में डाल देंगे। जार को खंगाल के इसमें थोड़ा सा पानी और डालेंगे। इसमें खदके आने तक इसको बराबर से चलाते रहेंगे, वरना दही फट सकता है। अब मसाले की अच्छे से भुनाई करेंगे।
अब इसमें से अपनी पसंद के हिसाब से पीस कट करेंगे। इनको देखिए इस तरीके से काट लेंगे। अब इन पीसों को देखिए इस तरीके से निकाल लेंगे। ये मैंने पूरे पीस निकाल लिए हैं। मसाले की भी देखिए भुनाई हो गई है। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। इसमें थोड़ा सा पिसा हुआ गरम मसाला डालेंगे। अब इनको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें ande को भी डाल देंगे। अगर आप चाहो तो ande को बिना सब्जी के डायरेक्ट ऐसे भी खा सकते हो। ये डायरेक्ट भी बहुत ही बढ़िया लगते हैं। आप इनको अपनी पसंद के हिसाब की चटनी के या फिर सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। अब इसको ढककर लो फ्लेम पे करीब तीन से चार मिनट और पकाएँगे। इसको तीन से चार मिनट पकाने के बाद गैस को बंद कर देंगे। इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। अब कढ़ाई को चूल्हे पर से उतार लेंगे। अब इसको डिश आउट कर लेंगे। इस सब्जी को आप रोटी के साथ, पराठे के साथ या फिर ब्रेड के साथ किसी भी चीज़ के साथ सर्व करें, ये सभी चीज़ों के साथ बहुत ही बढ़िया लगती हैं। अगर आप चाहो तो इसको बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हो। ये टिफ़िन के लिए भी बहुत ही बढ़िया रेसिपी है।
अब मैं आपके साथ
साथ ande की एक रेसिपी और शेयर करूँगी, ये भी इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगी। इसके लिए ये मैंने एक प्याज ली है, एक टमाटर लिया है और चार हरी मिर्ची ली है। इनको देखिए इस तरीके से बारीक बारीक काट लेंगे। अब कोई भी एक फ्राई पैन या फिर तवा लेंगे। इसमें अपनी पसंद के हिसाब से घी या ऑयल डालेंगे। ये मैंने देसी घी लिया है। गैस को ऑन कर देंगे। अब इसमें प्याज, टमाटर, हरी मिर्च को डाल देंगे। इसमें आधा चम्मच पिसी हुई काली मिर्च डालेंगे। अब इसमें टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे। अब इनको अच्छे से सॉफ्ट होने तक भून लेंगे। इनकी भुनाई करते हुए करीब दो से तीन मिनट हो गए हैं। ये प्याज, टमाटर, हरी मिर्च भी देखिए हल्के से सॉफ्ट हो गए हैं। अब करीब चार से पाँच कली लहसुन की लेंगे। इनको बारीक कूट के इसमें डाल देंगे। लहसुन अदरक को इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे। अब ये दो ande लिए हैं, इनको तोड़कर इसी में डाल देंगे। अब फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पे इनकी अच्छे से भुनाई करेंगे।
आपसे मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप मेरी वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं मुझे कमेंट में लिख करके बताइएगा ज़रूर, क्योंकि आपके कमेंट पढ़ने के बाद यकीन मानिए मुझे बहुत अच्छा लगता है। इनकी देखिए बुनाई भी हो गई है। अब गैस को बंद कर देंगे। ये हमारी अंडे की भुर्जी भी बनकर रेडी है। अगर आप चाहो तो इसको बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हो। ये भी टिफ़िन के लिए बहुत ही बढ़िया रेसिपी है। ये मेरे बच्चों को तो यकीन मानिए बहुत पसंद है। इसको भी आप रोटी, परांठे या फिर ब्रेड के साथ सर्व करें, ये सभी चीज़ों के साथ बहुत ही बढ़िया लगती है। अंडे की दोनों रेसिपी में से आपको कौन सी रेसिपी ज़्यादा अच्छी लगी है मुझे कमेंट में लिख करके बताइएगा ज़रूर। अगर मुझसे पूछें तो यकीन मानिए मुझे तो दोनों ही रेसिपीज़ बहुत पसंद हैं।